दिखाना चाहता हूँ जिस काटून को आधनिया मदन शर्मा जी ने फॉरवर्ड किया था वाटसप में और जिसके कारण आज इनकी इस प्रकार से गंभीता से पिटाई हुई है उनकी तबियत ठीक नहीं यह वो काटून है आप देख सकते हैं और मैं मदन जी के साथ खड़े बचाना है अगर इस काटून को ट्वीट करने के लिए मेरे आख को लाल कर देंगे मेरे को ऐसे मारा जाएगा कि मेरी जीवन भी निकल सकती है मैं पूरे हिंदुस्तान को कहूंगा कि इस काटून में ऐसा कुछ नहीं है जुबान खोड़ने पर घर जुबान मेरा मजा अब प्लीज बैठ जाओ आप नौटी हो बस अप मजाक उडाने रायक नहीं हो अब तो नौटी नौटी डिवेट अपने यह कावाड तुमने चीता है तो क्या हो गया आप नौटी हैं तो इसमें आप इतना बुरा क्यों मान रहें घचुट Sultan थो आटे आप बोलते होत्य है अच्छा मतलब है यह कमाल हो गया तुमारी दो आप आप ही के संजे राउट में बताया था क्या अच्छा में नौटी बोला तो आप हराम खुर समझ गए यह तो बड़ा कमाल की बात है अब आप शांती से बैठो बहुत बुद्धिमान हो जो आप सही समझ गए आप मुझे बोल ले दिया जाए तुम उसी से नौटी बोल रहे ना और संजे राउट सरकार का हिस्ता नहीं है यह नौटी स्पोक्सपर्सन के आवाज को कम कर दो प्लीज संजे भाई मैं इन से पिता जैसे हैं मैं इन से उलजना नहीं चाहता हूं मैं जो विशे को रखने दिया जाए गंभीरता के साथ रख अब यह नौटी जो तीन वदाहरन देता हूं जे दो तीन उदाहरन देता हूं अब कर दो यह मैं शांत बैठ जाता हूं यह प्रवचन करते हैं किश्वर जी प्रवचन वाले भी हैं हमारे पास वो अभी कनेक्ट हूं आचारे प्रमूत कृष्णम उनका प्रवचन भी सुनवाओंगा अब आखको अब आखको अब आखको